नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उस मुद्दे पर जो लाखों केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों और उनके परिवारों से जुड़ा हुआ है। क्या केंद्रीय अर्धसैनिक बलों को पुरानी पेंशन मिलेगी और इस बारे में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है? आइए जानते हैं इस महत्वपूर्ण खबर के बारे में विस्तार से। दोस्तों, आपको याद होगा कि भारत में पुराने पेंशन सिस्टम को साल 2004 में बंद कर दिया गया था और उसकी जगह न्यू पेंशन स्कीम एनपीएस लाई गई थी। इस नई पेंशन योजना के तहत कर्मचारियों को एक निश्चित अंशदान करना होता है जो उनके सेवा समाप्ति के बाद पेंशन के रूप में मिलता है। लेकिन इस नई पेंशन योजना को लेकर कर्मचारियों में काफी असंतोष रहा है, खासकर केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों में। केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों का कहना है कि उन्हें भी उसी पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिलना चाहिए जो भारतीय सेना के जवानों को मिलती है। उनके अनुसार जब वे भी देश की सेवा में अपना जीवन समर्पित करते हैं और उन्हीं कठिनाइयों का सामना करते हैं, तो उनके साथ भेदभाव क्यों? इस मुद्दे पर कई बार विभिन्न मंचों पर चर्चाएं हुईं, लेकिन इस बार मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की, जिसमें उन्होंने पुरानी पेंशन योजना की मांग की। उनका तर्क था कि उन्हें भी भारतीय सेना की तरह पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिलना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में इस मुद्दे पर सुनवाई हुई और इस दौरान कोर्ट ने सरकार से इस मामले में सफाई मांगी। कोर्ट ने पूछा कि जब सेना के जवानों को पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिल सकता है तो फिर केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों को क्यों नहीं? कोर्ट ने इस भेदभाव पर सवाल उठाते हुए सरकार को इस मुद्दे पर विचार करने का निर्देश दिया। सरकार की ओर से इस मामले में कहा गया कि अर्धसैनिक बलों और सेना के जवानों के बीच कुछ तकनीकी और प्रशासनिक भिन्नताएं हैं, जिसके कारण पेंशन व्यवस्था में भी अंतर है। हालांकि सरकार ने यह भी कहा कि वह इस मुद्दे पर गंभीरता से विचार कर रही है और जल्द ही इस पर कोई ठोस कदम उठाएगी। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट के इस निर्देश के बाद केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों और उनके परिवारों में एक नई उम्मीद जगी है।
वे उम्मीद कर रहे हैं कि सरकार उनकी मांगों को सुनेगी और उन्हें पुरानी पेंशन योजना का लाभ मिलेगा। इस फैसले का देश भर में व्यापक प्रभाव हो सकता है और सरकार पर भी दबाव बढ़ सकता है कि वह इस दिशा में ठोस कदम उठाए। अब देखने वाली बात यह होगी कि सरकार सुप्रीम कोर्ट के इस निर्देश पर क्या प्रतिक्रिया देती है और केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के जवानों के लिए क्या फैसले लिए जाते हैं। यह एक महत्वपूर्ण मुद्दा है जो न केवल इन जवानों के भविष्य को प्रभावित करेगा, बल्कि देश की सुरक्षा व्यवस्था पर भी इसका गहरा प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस महत्वपूर्ण मुद्दे के बारे में जान सकें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आपको ऐसी ही महत्वपूर्ण खबरें मिलती रहें। डॉट।